सोशल साइन्स का पेपर लीख हो गया लेकिन सावने बैठे हुए सिक्षा मंत्री और बिहार के मुख्य मंत्री को यह जानकारी नहीं है कि पेपर लीख हो गया हमको तो पता है कि नितीश कुमार जी की अंतरात्मा जो है बंगाल के खारी में डूमडी है यारी यह साबित करता कि बीजेपी और दितीश कुमार जी की जो पाठी है वो किसान विरोधी पाठी है कि बिहार में राजपाल ने कि अभीभाषन में ब्ओला कि धान की खरीद हो रही है लेकिन कहीं भी कुछ खरीद नहीं हो रहा जिस हिसाब से होना चाईए जो अठारा सो रुपे मूल जो हो पर आधे दामों पर कही साथ सो रुपए में धान की खरीद हो रही है जिससे किसानों की स्थिती जो है द्यान निये होती जा रही है आप लोग सब लोग जानते हैं कि अगर विपक्ष हम लोग अगर आवाज ने उठाते तो यह बजट सत्र जो है मातर दो से तीन दिनों में ही खतम कर दिया जाता इसलिए हम लोगों ने आवाज उठाई ताकि जनता के सवाल को हम लोग जो लोगतंतर का मंदिर है सभी जन्प्रतनिदी जो है विहार के साड़े बाड़ा से तेरा करोर जनता की आवाज को हम लोग विधान सभा में उठा सके और आज मैट्रिक का परिच्छा चल रहा है जहां दस्वी क्लास का सोशल साइंस का पेपर जो है वो लीख हो गया आप बताइए विपक्ष के नेता को जानकारी हो रही है कि सोशल साइंस का पेपर लीख हो गया लेकिन सावने बैठे हुए सिच्छा मंत्री और बिहार के मुख्ध मंत्री को यह जानकारी नहीं है कि पेपर लीख हो गया अब आप बताइए कि कैसे यह सरकार चला रहे हैं जिनको ग्यान नहीं और यह तो बिहार अदबुद है इस मामले में कौन सा ऐसा परिच्छा जिसमें पेपर लीख ना हुआ हो कोई ऐसा एक्जामिनेशन हो चाहे निक्तिका हो चाहे बोर्ड परिच्छा है क्यों हो ऐसा कोई परिच्छा नहीं जिसका पेपर किया कोई सब्जेक्ट जिसका पेपर जो है लीक नहीं हो पाता है यह पूरा कॉकस है और इसमें पूरी तरीके से सरकार जो है जो लोगों का हाथ है जो कल्परिट है उनको पास्ट में भी इतिहास में भी उन्होंने प्रमोठी किया उसको प्रमोशन मिला यह ग कि लोगों के पास सबूत है लेकिन यह क्या ऐसा चक्कर है कि बार बार सोचल साइंस या अनिक कोई परिच्छा हो उसका पेपर ली करता है तो कोई ना कोई जवाब देही तो बनेगी अब हमने सूचना दिया तो कम से कम एक नहतिक जिम्मिदारी होने के नाते मुखमंत्री को सदन को एड्रेस तो करना चाहिए था बताना तो चाहिए था क्योंको सूचना क्यों नहीं मिली अगर सूचना थी तो उन्होंने चुपाई क्यों क्या करवाई की ये तो हम अपने बिहार के चात्रों चात्राओं के भविष्ची के साथ खेलवार कर रहे हैं हम अपने भविश के साथ आपके भविश के साथ बिहार सरकार जो है खिलवार करने का काम कर रही है इसलिए हम लोग चाहेंगे कि इसकी जो है कड़ी जांच हो और जो लोग भी इसमें involved हैं सरकार जो है जवाब दाही जो है वो तैक करनी चाहिए और हमको तो पता है कि नितिश कुमार जी की अंतर आत्मा जो है बंगाल के खारी में डूब मड़ी है अब अंतर आत्मा जागने वाला नहीं नितिकता जागने वाला नहीं है अब वो राजपाल आवाज जाकर के इस्तिफा नहीं देंगे उनका शरम मिठ चुका है आंक का आशु जो है वह सूख चुका है उनको चिंता बिहार की नहीं बल्कि उनको चिंता अपनी कुरसी की है हम विपक्ष होने के नाते पूरी मजबूती के साथ बिहार की अवाज को बिहार की समस्याओं को बिहार की विदान सबा में उठाएंगे और उमीद करेंगे कि सरकार में कुछ शर्म बाकी हो तो करवाई करें बहुत बहुत धन्यवाद